हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? नमस्कार, welcome back to my channel. तो ये है व्लॉग ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर का। तो यहाँ पे सुबह सुबह मैं अपने लिए नाश्ता बना रही हूँ और नाश्ता में मैं आज बना रही हूँ सूजी वाला पास्ता। तो ये इसमें मैंने बेसिक जो तेल में डाल के सबसे पहले पास्ता को बॉईल कर लिया है मैंने। हल्का सा ही बॉईल करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये सूजी वाला थोड़ा सा सॉफ्ट होता है। तो उसको बॉईल करके यहाँ पे प्याज डाल दिया है और ये पास्ता मसाला है उसको डाल दिया, फिर नमक ये सब डाल के उसके बाद थोड़ा सा मैं प्याज को यहाँ पे पकाऊंगी। उसके बाद जब प्याज पक जाएगा ना, उसके बाद जो पास्ता हमने बॉईल करके रखा था उसको मैं इसमें मिला लूँगी और हमारा देसी पास्ता जो होता है ना, देसी देसी स्टाइल का, देसी स्वाद का पास्ता रेडी हो जाएगा और अच्छा रहता है, काफ़ी फिलिंग होता है ये नाश्ता। और इसमें लास्ट में मैंने ब्लैक पेपर डाला और थोड़ा सा बटर डाला, तो टेस्ट इससे बढ़ जाता है। तो आप भी डाल के देखिएगा ज़रूर, बहुत टेस्टी लगता है। उसके बाद ये सब ब्रेकफास्ट करके मैं आ गई खाना का प्रिपरेशन करने। और खाना में आज बना रही थी मैं पत्ता गोभी। बहुत दिन बाद छोटा-छोटा पत्ता गोभी मुझे मिला था मार्केट में, और मतलब इतना छोटा सा था कि एक बार में बनाओ तो ख़त्म हो जाएगा। वो बहुत बड़ा पत्ता गोभी लाने से ना फिर वो नेक्स्ट डे छूट जाता है और उसके बाद ना वो ख़राब होने लगता है। तो इसीलिए छोटा सा पत्ता गोभी मुझे दिखा ना, तो मैंने सोचा चलो फटाफट इसको बना लेते हैं आज। एकदम एक, एक से दो टाइम तक का हो जाता है, क्योंकि हम लोग रात में ज़्यादा खाना नहीं खाते हैं। तो बस यहाँ पे इसको मैंने फटाफट फटाफट चॉप कर लिया। प्याज, अदरक, लहसुन, मिर्ची, टमाटर, हल्का सा टमाटर डालूंगी हल्का खट्टापन के लिए। तो उसके बाद यहाँ पे तेल गरम करके इसमें मैंने डाला प्याज, लहसुन और जीरा का लगा था तड़का, तो जीरा डाल सकते हैं। उसके बाद हींग, और उसमें यहाँ पे मैंने लहसुन कूट, लहसुन को बारीक काट के डाल दिया और प्याज ये सबको डाल के फ्राई कर लेंगे। और उसके बाद जब हल्का सा प्याज ब्राउन होने लगे तब उसमें मैंने डाल दिया था टमाटर। तो टमाटर को भी अच्छे से पकाना है। और जब टमाटर, प्याज और लहसुन सब पक गया, इसमें नमक डाल दिया था मैंने, तो इससे ना पक जाता है जल्दी। तो ये ट्रिक अपना सकते हैं, अगर आपको प्याज जल्दी पकाना है तो फटाफट उसमें नमक डाल दीजिए तो वो पक जाता है। यहाँ पे बेसिक मसाला वही यूज़ करेंगे, हल्दी, मिर्ची पाउडर, हल्का सा धनिया पाउडर और हल्का सा मैंने एकदम एक चुटकी गरम मसाला डाला था। तो यहाँ पे देखिए ये मेरा वो उधर सारा जो सब्जी है, मतलब जो प्याज वगैरह है ना, वो सब पक गया था। अच्छा, मैंने थोड़ा सा आलू भी डाला था और बस इसको हल्का हल्का पकाएंगे बिना पानी डाले, हल्का सा पानी डालेंगे बीच में जब वो सटने लगे, जलने लगे। तो बस ये इधर बनते रहेगा धीरे धीरे, अपना सिम पे करके मैं छोड़ दूंगी। उसके बाद मैं आ, उसी दौरान उसके बाद मैंने पूरा उसी समय बर्तन धो लिया और सिंक वगैरह पूरा साफ कर दिया।
और अभी बज रहा है साढ़े बारह और अभी टाइम है काफ़ी शौर्य के आने में, हाफ एन आवर से ज़्यादा। तो मैं यहाँ पे जो बाकी काम था, जो कपड़ा सूख रहा था उसको मैं उसी समय वहाँ पे तह कर लेती हूँ ताकि ये ना एक साथ दो काम हो जाता है। आपका कपड़ा सूख के उतार भी लिया और उसको तह भी कर लिया, क्योंकि मैं उतार के अगर पूरा बोझा लेके पूरा एक साथ बैठूँगी ना तो मुझे वो देख के ही बहुत अंबार लगता है। तो बस यहाँ पे समेट के इसको मैं सीधा अपना जगह पे डाल दूँगी। तो यहाँ पे शौर्य का सामान रहता है, तो शौर्य का जो भी है सबको मैं सेग्रीगेट करके रखती हूँ ताकि इजीली सब कुछ मिल जाए। Half pant, full pant, full shirt, अं, अंदर का इनर वेयर सब अलग-अलग रहता है। फिर ये सब काम करके शौर्य आ गया था, फिर हमने खाना खाया। शौर्य भी खाना खा चुका था और यहाँ पे मैं अपने लिए प्लेट परोस रही थी। तो आज बना था, जैसा कि आपने देखा, पत्ता गोभी का सब्जी, दाल, चावल और थोड़ा सा चिकन। चिकन मेरे हस्बैंड रोज़ खाते हैं, इसलिए रोज़ के खाना में ही रहता है। मैं थोड़ा बहुत कभी-कभी खाती हूँ जब मेरा मूड रहता है। आ, बाकी रात में मैं खा लेती हूँ, नहीं तो एग्स वगैरह। तो इस तरह से मेरा जो प्रोटीन का रिक्वायरमेंट होता है वो पूरा हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए गर्मा-गर्म दाल, चावल और सब्जी मैं सब एक साथ लेके आराम से बैठ के थोड़ा सा उसमें देखिए मैं घी डाल रही हूँ, तो टेस्ट एकदम बढ़ जाता है अगर आप घी डाल के खाएं तो। हल्का सा एक चम्मच घी डेली खा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
आज का पूरा दिन मतलब ऐसे ही मतलब पूरा दिन क्या मतलब सुबह से यही सब चल रहा है। सुबह उठी तो एक तो कल केक का ऑर्डर था, तो जिससे ही केक का ऑर्डर मुझे मिलता है तो मैं सुबह से ही उस चीज़ में लग जाती हूँ, चाहे छोटा केक हो, बड़ा केक हो, जैसा भी केक हो। मेरे दिमाग में ये रहता है कि यस मुझे कंप्लीट करना है, कंप्लीट करके ही रखना है, तभी मुझे चैन आता है। तो खैर केक तो बन गया है, उसके अलावा खाना वगैरह जो भी था वो सब तो बन ही बन ही गया, खाए भी, सब हुआ ही। अभी बज रहा है साढ़े पाँच और रह गया अपना क्लास, और मैं थोड़ी देर के लिए लेट गई थी तो <laughs> ऐसे ही हल्का लेटने का मन कर रहा था और मेरे हस्बैंड को आते आते आज लेट होगा, तो दिन का खाना वो एक्चुअली रात का खाना भी दिन का खाना भी दोनों में से कुछ भी नहीं वो खाएंगे, क्योंकि बाहर ऑफिस में कुछ ऑफिस पार्टी है तो वो तो लेट से आएंगे। तो आज पूरा दिन ऐसे आ, कुछ कुछ रहता नहीं ना काम, मतलब काम नहीं, मतलब कि खैर काम तो बहुत किया है। यहाँ पे इतना बर्तन निकला था, बर्तन धोते जा रही थी धोते जा रही थी। केक वाले दिन ना थोड़ा सा जो भी केक बनता है तो क्लीनिंग करना ज़रूरी होता है, नहीं तो एक तो यहाँ पे चींटी इतनी आ गई है ना, मैं परेशान हो गई हूँ। कल से मैं लगी हुई हूँ चींटी को भगाने के लिए, चींटी पता नहीं कहाँ से आ गई है। आ, बहुत कुछ कर रही हूँ। लास्ट फाइनली वो लक्ष्मण रेखा होता है ना, वो लगाया है, तब जाके चींटी अब फ़िलहाल के लिए भागी है। पता नहीं फिर भी कहीं से कहीं आ जाती है वो, पता नहीं कहाँ से मतलब सूंघ लेती है कि कहाँ से कहीं तो मतलब एकदम गुस्सा आ गया है मुझे चींटी से। जो भी चीज़ रखूँ बस उसमें चींटी ही लगने लगती है आजकल, पता नहीं क्या हो गया है चींटी। तो चींटी से परेशान हो गई हूँ मैं। <laughs> पर खैर मतलब अगर कोई उपाय है तो बताइएगा मतलब मैं तो खैर लक्ष्मण रेखा तो काम कर रहा है, बट फिर भी जैसे कुछ सोच रही हूँ, देखती हूँ। अब पोश पोछ भी रहती देती हूँ, क्लीन भी रह रहा है, फिर भी जैसे चींटी तो आएगी ही, उसका तो काम है आना, मतलब जहाँ मौका मिले घुस जा। खैर चींटी चींटी का कहानी तो चलते रहेगा। फ़िलहाल थोड़ा सा ऐसे सुस्ती सुस्ती लग रहा है, थोड़ा सा अपने आप को एनर्जाइज करेंगे, कुछ अच्छा टेस्टी खाने का मन कर रहा है, जैसे कुछ खाने से ना मन खुश हो जाता है। बट ठीक है, अकेले क्या बैठ के खाऊं मैं, हस्बैंड मतलब खैर हस्बैंड रहेंगे फिर भी वो नहीं खा रहे, वो तो अपना डाइट खाना पे हैं, बट फिर भी मुझे मन कर रहा है कुछ खाने का, देखते हैं। क्योंकि जब सुनते हैं ना कि हस्बैंड ऑफिस के पार्टी में गए हैं तो कुछ और ज़्यादा खाने का मन कर जाता है। खैर चलिए वो सब तो चलता रहेगा, फ़िलहाल मुझे इतना सारा बर्तन जो भी सूख गया है उसको मुझे जगह पे रखना है, तो फिर ये एरिया थोड़ा सा क्लीन होगा। इतना ये मेस्ड अप दिख रहा है ना, इतना सामान है सारा, बस बर्तन डब्बा उब्बा भी मैंने आज धोया था, तो वो सब सरिया लेती हूँ। फिर उसके बाद अपने लिए चाय चढ़ाऊँगी, शौर्य के लिए दूध, वो अब आएगा थोड़ा देर में तो दूध बिस्किट अपना खाएगा। और बस फिर सुबह का खाना मैंने उनके लिए बना दिया था, बट मुझे बाद में पता चला कि वो देर से आएंगे, तो रात का खाना तो मुझे लगता है कुछ नहीं बनाना होगा, क्योंकि चावल रखा हुआ है पूरा एक एक कटोरा, और सुबह का कुछ सब्जी बचा है। सब्जी में बनाया था आज मैंने, आ, बनाया था पत्ता गोभी, यस पत्ता गोभी बनाया था, जो कि अच्छा बना था पत्ता गोभी। और फ़िलहाल बहुत ठंडी ठंडी मौसम हो गई है, मतलब एकदम ठंडा ठंडा लग रहा है ना, बाहर इतना हवा चल रहा है ना, अच्छा खासा हवा चल रहा है पूरा, और ज़मीन भी एकदम ठंडा हो जाता है आजकल। पता नहीं दो तीन दिन से बैंगलोर में ऐसा ठंडा मौसम चल रहा है, बट पता नहीं, देखते हैं। अगल बगल तो सुन रहे हैं कहीं चेन्नई वगैरह में तो बारिश हो रही है बहुत, तो यहाँ तो खूब हवा चल रहा है, मतलब अच्छा खासा हवा चल रहा है पूरा। अगर मैं इसको खोल दूंगी ना यहाँ पे तो पूरा यहाँ पे हवा आएगा। ऑलरेडी ज़मीन पूरा ठंडा है, तो इसीलिए मुझे और ठंडा लगते रहता है। <laughs> पता नहीं कहाँ से।
अलग अलग टाइम में अलग अलग मौसम अभी होना चाहिए था ठंडी मतलब अभी बरसात नहीं होना चाहिए था तो कुछ दिन पहले हमें यहाँ पे इतना बरसात हुआ। चलिए गाइस पहले तो सरिया लेते हैं, फिर मिलते हैं आपसे <laughs> थोड़ी देर में।
फिर उसके बाद शाम का जो वही रूटीन है, सब बर्तन धो धो के धोल चुका रहता है और उसको अपने अपने जगह पे सेट करना रहता है। तो ये डेली का रूटीन है और डेली मैं <laughs> इसी टाइम पे करती हूँ जब भी शाम में थोड़ा देर आराम करके उठती हूँ। तो जब भी शाम का सेकंड फ़ेज़ स्टार्ट होता है काम का तो मैं इससे पहले यहाँ का एरिया क्लीन कर लेती हूँ। तो इससे है कि मुझे अच्छा दिखता है साफ साफ दिखता है, क्लियर रहता है सारा जगह और ऑर्गेनाइज दिखता है तो मुझे अच्छा लगता है। फिर मेरा चाय का टाइम है, ये शाम के चाय का टाइम है तो मैं यहाँ पे चाय के साथ साथ दूध भी बॉईल करती हूँ क्योंकि शौर्य जनरली शाम में एक गिलास दूध मैं देती ही हूँ उसको तो उस हिसाब से यहाँ पे मेरा चाय बनता है और उसका लिए दूध बनता है और दूध के साथ वो बिस्किट वगैरह खाता है और मैं भी शाम में जो स्नैक्स होता है ना वो मैं खाती हूँ। तो बस ये शाम का टाइम था, फिर स्टार्ट कर दिया रात के खाने का प्रिपरेशन। रात के खाने के लिए मैं थोड़ा सा ही यहाँ पे रोटी बना रही हूँ मेरे और शौर्य के लिए। तो यहाँ पे बस आटा गूंद के और उसके बाद मैं रोटी सेकूँगी। तो ये इस तरह से जैसे आपका दिन बीतता है, जो डेली रूटीन होता है, डेली लाइफ होता है हाउस वाइफ के लिए, होम मेकर के लिए, तो जनरली हमारा काम किचन में ही ज़्यादा टाइम निकलता है। तो हमारा तो ऐसे ही बीतता है। आप बताइएगा आपका टाइम, आपका रूटीन क्या है? तो मेरा तो ये रूटीन है। और अगर आपको ये पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें कि आप कहाँ से देख रहे हैं। और एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ अभी मैं कर रही हूँ, तो सुबह में दाल बच गया था थोड़ा सा, तो मैं यहाँ पे रोटी को ना छोटे छोटे टुकड़ा में काट के, मतलब तोड़ के उसको मैं दाल में डाल दूँगी। तो इस तरह से ना वो शौर्य को बहुत पसंद है रोटी, दाल रोटी, जिसको हम लोग बचपन में भी खूब खाए हैं। आप लोग को भी पता होगा, जो लोग खाए हैं तो ज़रूर बताइएगा। दाल रोटी, दाल में इस तरह से रोटी को मिक्स करके और हल्का सा उसमें ऊपर से घी डाल दीजिए। देखिए मेरा बेटा कितना मन से खा रहा था, तो <laughs> मैंने यहाँ पे एक क्लिप निकाल लिया। तो चलिए आज के लिए व्लॉग इतना ही। अगर आप व्लॉग किसी भी रीज़न से पसंद आता है ना तो प्लीज़ एक लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Bye guys, take care, lots of love. और अगर सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर ले। बाय।